रुबीना नाज हमारे छोटे मामू अहमद जब पुलिस में भर्ती हो रहे थे तो बकौल मामी के उन्होंने अपने वालदेन यानी मेरे नाना नानी से कुरान पर हिल्फ उठाया था कि मैं कभी रिश्वत न लूंगा और न दूंगा। एक लंबा अरसा गुजर गया। मामू अपने हिल्फ पर कायम रहे। हर साल बकरा ईद पर उनकी शदीद ख्वाहिश होती कि कुर्बानी में Danba ज़बह किया जाए। अगले साल Mamo Eid से पहले एक Danba खरीद लाए, उसकी अच्छी तरह देखभाल की। वह शाम को ड्यूटी से आकर उसको करीबी बाग में ले जाते, जहां वो दिल खोलकर टहलता और खूब चरता। वो अपने हाथों से उसको चारा खिलाते, नहलाते और प्यार करते। Danba इनसे बहुत मायूस हो गया और हर शाम उनकी वापसी का इंतजार करता। ईद करीब थी। मामू की ड्यूटी का वक्त बदल गया। इस दौरान ईद के हवाले से तैयारी, बेवक्त की ड्यूटी और ज़ाती मसरूफियात की वजह से मामू चिड़चिड़े हो गए। एक दिन वो रात की ड्यूटी करके आए। वो बहुत थके हुए थे। जैसे ही घर की दहलीज पर कदम रखा तो Danbe ने मोहब्बत से मामू की पीठ पकड़ ली। वो थके हुए थे। Danbe से पीठ छुड़वाने की कोशिश की, लेकिन उसने ना छोड़ी। मामू ने गुस्से से Danbe को धक्का दिया और चले गए। अगले दिन उनकी छुट्टी थी तो वो देर तक सोते रहे। शाम को नहा धोकर जब मामू ने Danbe को चारा पानी खिलाना चाहा तो उसने खाने से इनकार कर दिया। मामू ने बहुत कोशिश की और हर तरह के जित्न कर डाले, लेकिन Danba टुस से मस ना हुआ। अलबत्ता Danbe की आंखों में आंसू थे। मामू समझ गए कि रात जो मैंने उसे मारा और धक्का दिया था तो ये मुझसे नाराज है। उनको अपनी गलती का एहसास हुआ। उन्होंने उसे नहलाया और प्यार किया, फिर चारा और पानी उसके आगे रखा। वो न माना। फिर उन्होंने Danbe के चेहरे को पकड़ा और कहा, प्यारे Danbe, मुझे माफ कर दो, मुझसे गलती हो गई। वो फिर भी ना माना तो मामू ने उसके पैर पकड़ लिए और कहा, प्यारे Danbe, मैं अपने किए पर शर्मिंदा हूं, प्लीज मुझे माफ कर दो। अब तो मैंने तुम्हारे पैर भी पकड़ लिए हैं। मामू का ये कहना था कि Danbe ने खूब चारा भी खाया और ढेरों पानी भी पिया। फिर अगले ही रोज वो कुर्बान हो गया।